नाकपुर की RSS मुख्याले कार्याले में आसाम की मुख्यमंत्री हिमन्ता बिस्वास सर्मा मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार सरसंग संचालक मोहन भागवत मिले इस मौके पर बंदवार आसाम की राशिती को लेकर बादशीत की गई नाकपुर की RSS मुख्याले कार्याले में आसाम की मुख्यमंत्री हिमन्ता बिस्वास सर्मा RSS के सरसंग चालक मोहन भागवत से मिलने नाकपुर पहुचे एक माँ पहले मुख्यमंत्री बने हिमन्ता बिस्वास सर्मा बच्पन से ही RSS के स्वयम सेवक है हिमन्ता बिस्वा सर्मा शुरू में कॉंग्रिस में थी लेकिन कॉंग्रिस की निता गो गई इनसे अन्बन होने से उन्होंने कॉंग्रिस छोड़ कर बीजेपी का दामन धामा था सर्बानन सोनिवाल असम बीजेपी के मुख्यमंतरी थी पात साल तक उनका कामकाज भी चला लेकिन असम बीजेपी ने हिमंता बिस्वा सर्मा की नाम पर मुख्यमंतरी की मुहर लगा दी जिसके बाद असम के मुख्यमंतरी हिमंता बिस्वा सर्मा बने है हाले में असम की मुख्यमंत्री द्वारा मुसलिव अपनी जन संख्या कम करी ऐसा विवादित बयान भी दिया गया था जिसे राज़नीती भी करमा गई पहली बार मुख्यमंत्री बनने की बाद नापपर की RSS मुख्याले में जाकर असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा सर्मा इन्होंने बंदवार में RSS की सरसंग चालक मोहन भागवत से कई विश्यों पर बात चीत की असम में बांगला देशी घुस्पैटियों को कैसे निकाला चाय इस पर विस्तुद चर्चा की गई असम के इस समय में बिस्तुद की टीम RSS के मुख्याले के पास है दर्शो को हम आपको बता दे कि इस समय पर आसम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा सर्मा यहां पर आये थे उन्होंने सरसंग चालक से बन कमरे में कुछ बाचित की राजनीती के उपर में चर्चा की गई ऐसा कयास लगाया जा रहा है जब हमने बात करना चाहा तो वे यहां से निकल चुके है लेकिन राजनीती को लेकर क्या बाचित हुई यह अभी इसके बारे में खुला सा नहीं हुआ है लेकिन एक बात तो है कि जिस तरह से उनका एक जो बयान था वो काफी विवादित था ऐसे में और क्या चर्चा हुई है यह तो आने वाला समय बताएगा RSS के मुखेले से कैमेरा परसन अख्रेज भारत वाच के साथ संजय मीरे BCN News नाकपूर